Well hello friends, this is Dipali Rana and welcome to VirtualVOYAGE. आज डिस्कस करेंगे UP-TET यानी उत्तर प्रदेश टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के बारे में। लेकिन आज की वीडियो की शुरुआत कुछ नए ढंग से करते हैं, एक पॉजिटिव कोट के साथ में, जिससे मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपके कॉन्फिडेंस को मिले बूस्ट और साथ ही साथ आप थोड़ा सा मोटिवेट फील करें। तो हमारा कोट है, what come easy won't last, what last won't come easy. That's very true. When something is got easily we tend to forget its value and उसकी टेक केयर भी ठीक तरीके से नहीं करते, so it will leave your hand. But on the other hand अगर किसी भी चीज़ को हम बहुत एफर्ट्स के साथ में, बहुत लगन के साथ में अचीव करते हैं तो उसकी खुशी बहुत ज़्यादा दुगनी हो जाती है और उसकी कदर हम बहुत अच्छे तरीके से करना जानते हैं। लेकिन इजी तरीके से मिली हुई चीज़ों की कदर लोग आसानी से करते नहीं हैं। इस बात पे एग्री करते हो तो लाइक करके ज़रूर बताना वीडियो को। तो चलिए फिर शुरू करते हैं पूरे बूस्ट अप के साथ में, कॉन्फिडेंस के साथ में आज की वीडियो को, और समझते हैं आखिर UP-TET है क्या, UP-TET को क्लियर करने के लिए किस तरीके से उसकी प्रिपरेशन की जाए, उसके लिए आप क्या एक बेहतर स्ट्रेटजी बना सकते हैं, साथ ही साथ बेस्ट रिकमेंडेड बुक्स क्या हो सकती हैं UP-TET के लिए। दोनों ही पेपर वन पेपर टू के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों से ही इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी।
सारी
जो फर्स्ट टाइम UP-TET का एग्जाम देंगे उनके लिए भी ये डिस्कशन रहने वाला है। पैटर्न क्या रहता है UP-TET का, सिलेबस क्या है। ओवरऑल बात यही है कि अगर आप हकीकत में एग्जाम के लिए सीरियसली तैयारी करना चाहते हैं, सीरियसली प्रिपरेशन करना चाहते हैं, ये वीडियो आपकी पूरी पूरी हेल्प करेगी।
तो
कुछ बेहतर ही समझेंगे। बस आपको करना ये है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और पसंद आने पर लाइक और उन दोस्तों के साथ शेयर करना है जो भी UP-TET की प्रिपरेशन कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, पेपर वन प्राइमरी टीचर की भर्ती के लिए होता है और paper two upper primary teacher के लिए होता है। अगर आप पेपर वन पेपर टू दोनों ही देना चाहते हैं तो आप दोनों ही भर सकते हैं। अगर आप बीटीसी वाले भी हैं तो आप पेपर टू दे सकते हैं, क्योंकि यूपी में बीटीसी ग्रेजुएशन के बाद होती है। बाकी ये है हमारा Telegram Channel का लिंक। अगर अभी तक आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड कर दिया है, जाकर ज्वाइन ज़रूर कर लेना, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को सभी इन्फॉर्मेटिव डिटेल्स मिल जाएंगी, इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी और वीडियोस के लिंक भी वहाँ प्रोवाइड कर देती हूँ मैं। अब अगर बात करें UP-TET की, तो बहुत से लोगों का ये मिथ होता है कि यार UP-TET वाले ये सोचते हैं CTET बहुत ज़्यादा मुश्किल आता है और CTET वाले ये सोचते हैं कि UP-TET बहुत ज़्यादा मुश्किल आता है। हाँ, थोड़ा बहुत डिफरेंस तो ज़रूर देखने को मिलता है। जैसे कि UP-TET में जो क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं वो फैक्चुअल चीज़ों पर ध्यान रखकर फ्रेम किए जाते हैं। वहाँ आपको CTET की तरह पंद्रह नंबर की जो पेडागोजी आती है ना वो कम देखने को मिलती है, बल्कि कमी नहीं, देखने को ही नहीं मिलती। एक दो क्वेश्चन मिल गया मुश्किल से तो भाई बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो जाती है।
ज़्यादा फोकस कंटेंट पे किया जाता है। हाँ, सीडीपी में ज़रूर मैं ये कह सकती हूँ कि पेडागोजी आती है, तो किसी भी तरीके से घबराने या टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सारे एग्ज़ाम अपने तौर पर अगर समझे जाएं, सही से अंडरस्टैंड किए जाएं, तो एग्ज़ाम आप बहुत बेहतर तरीके से क्लियर कर सकते हैं।
आप
आपको टॉपिक्स का बेसिक आइडिया होना ज़रूरी होता है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें क्वेश्चंस की। तो बात करें अगर यूपी टेट की, तो वहाँ पर डेढ़ सौ मार्क्स का आपका एग्ज़ाम आता है, जिसमें डेढ़ सौ ही आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, पेपर वन में भी, पेपर टू में भी। पेपर वन की बात करें तो पांच सब्जेक्ट आप लोगों के आते हैं, जिसमें CDP, Hindi, English, maths and EVS होता है। But on the other hand paper two की बात की जाए तो आप लोगों के शुरुआती जो तीन सब्जेक्ट हैं, जैसे सीडीपी हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, तीनों ही सब्जेक्ट आपको पेपर टू में भी देखने को मिलते हैं। रही बात मैथ्स और EVS की, तो वहाँ पर आपको आपके सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं। जैसे अगर आप साइंस और मैथ्स के लिए जा रहे हैं तो आपको साइंस और मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, और अगर आप सोशल साइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके सोशल साइंस के क्वेश्चंस वहाँ पर सॉल्व करने पड़ेंगे।
तो
CTET की तरह ही ढाई घंटे का पेपर होता है, प्लस नो नेगेटिव मार्किंग के साथ में, जो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है, ताकि आप लोग पूरा पेपर अटैम्प्ट करके आएँ। बात आ जाती है टाइम मैनेजमेंट की, तो वो आप लोगों को कोई भी practice set पूरी सिटिंग के साथ ढाई घंटे लगाकर जब आप सॉल्व करते हैं तो आपका टाइम मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी तरीके से बनना शुरू हो जाता है। अगर बात करें पेपर वन के लिए, यानी आप प्राइमरी टीचर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं एग्जाम को, तो आपके पांच सब्जेक्ट आएंगे कि मैं पहले आप लोगों को बता चुकी हूँ।
आता है। जैसे
पांचों सब्जेक्ट आप तीस तीस मार्क्स के आते हैं।
कि
CTET में जैसे कि क्वेश्चन कॉन्टेक्चुअल तरीके से पूछे जाते हैं, पेडागोजिकल क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं, जहाँ ज़रूरत होती है पेडागोजिकल थिंकिंग को अच्छी तरीके से डेवलप करने की। But on the other hand UP TET में फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं और फैक्चुअल चीज़ें हम बचपन से ही पढ़ते आए हैं। फॉर एग्जाम्पल जो इंग्लिश और हिंदी की ग्रामर होती है वो वहाँ पूछी जाती है। मैथ्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं, किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, वो वहाँ पूछे जाते हैं।
तो बेसिक
बेसिकली बात यही है कि आपकी फैक्चुअल नॉलेज को वहाँ पर परखा जाता है। और अगर हम अनुमान ऐसा लगाएं कि एग्ज़ाम आप लोगों को कब तक देखने को मिल जाएगा, तो उसका नोटिफिकेशन आपको सितंबर में, मिड सितंबर में देखने को मिल सकता है।
है।
बाकी तो बात है करंट सिचुएशन के ऊपर, लेकिन आप लोगों के पास में काफ़ी सफिशिएंट टाइम है। चलिए तो अगर बात करें सब्जेक्ट वाइज आप किस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं, बात करें अगर सीडीपी की, तो आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं। सीडीपी में आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, अगर आप उनको कवर कर लेंगे तो आप 20 से 25 मार्क्स ज़रूर बन जाएंगे।
बी
और साथ ही साथ उसमें कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरीज होती हैं, कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
उनको भी
यहाँ आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को और इंपॉर्टेंट थ्योरीज को, इनको अगर आप कवर कर लेंगे सीडीपी की तो टेंशन लेने की आपको फिर बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
तो
अब आप लोगों को ये सब पढ़ना कहाँ से है, अगर आपके पास में कोई भी सीडीपी से रिलेटेड स्टैंडर्ड कोई बुक है तो आप वहाँ से इन टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं।
उसमें
उसमें आपकी टीचिंग कोर्स की जो सीडीपी की बुक होती थी हमारी, वो भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और साथ ही साथ चैनल पर भी आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक सीडीपी देखने को मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर आप देख लीजिएगा।
देखे
चलिए अब बात कर लेते हैं इंग्लिश और हिंदी की। दोनों में ही आपको ग्रामर देखने को मिल जाती है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि प्रीवियस ईयर को बिल्कुल भी ना बोलें। क्यों? क्योंकि प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो स्टैंडर्डाइज होंगे और वहीं से आप लोगों की एक समझ भी बनेगी कि ग्रामर के क्वेश्चन तो आते हैं लेकिन किस तरीके से पूछे जाते हैं। बाकी अगर किसी भी टॉपिक में आपको कंफ्यूजन हो कि वो टॉपिक आपको नहीं समझ में आता, पे आप सर्च करेंगे उस टॉपिक को डालकर तो आपको पूरा ट्यूटोरियल देखने को मिल जाएगा।
यूट्यूब
तो वो क्लास आप ज्वाइन करें, देखें, समझें और अपने पर्सनल नोट ज़रूर बनाएं।
मैं
हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि पर्सनल नोट ज़रूर बनाएं। क्यों बोलती हूँ, चाहे आप मेरी वीडियो देखें या आप किसी की भी वीडियो देख रहे हैं, जहाँ भी आप लोगों को लगता है ये इंपॉर्टेंट बात कही है या इंपॉर्टेंट चीज़ समझाई गई है, उसको नोट डाउन कर लें ताकि रिवीजन के टाइम आप लोगों को कोई मुश्किल ना हो। बाकी चैनल पर भी आपको इंग्लिश वोकेबलरी के सिनोनिम और एंटोनिम्स के क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं मैथ्स की। हाँ, उसी मैथ्स की जहाँ पर जिस सब्जेक्ट से बहुत सारे लोगों को डर लगता है, क्योंकि ये बहुत सारे लोगों का वीक सब्जेक्ट होता है। लेकिन मैथ्स के लिए भी बहुत अच्छी ट्रिक है प्रीवियस ईयर। अगर आप प्रीवियस ईयर को समझेंगे ना तो मैथ्स के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग बननी शुरू हो जाए। मैथ्स के अंदर पैडागोजी के चक्कर में बिल्कुल भी मत पड़ना, क्योंकि पैडागोजी के एक भी क्वेश्चन मैथ्स के सेक्शन में एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता।
जाएगी।
सारी बात आ जाती है आपके प्रीवियस ईयर और आपकी प्रैक्टिस के ऊपर। जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करो और समझो कि किस तरीके से वो सॉल्व हुए हैं। अगर किसी भी टॉपिक के अंदर थोड़ी सी भी कंफ्यूजन है तो आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं और उसको समझ कर फिर उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब बात करते हैं EVS की। EVS में भी मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूंगी कि प्रीवियस ईयर को अपना आधार मान के चलो, क्योंकि वही आपकी नैया को पार लगाएगा। जो पिछले यूपी टेट के प्रीवियस ईयर रह चुके हैं उनसे आप प्रैक्टिस कीजिए और EVS की कोई स्टैंडर्डाइज बुक से आप पढ़ सकते हैं उनके टॉपिक्स।
जो को
बाकी यूथ पब्लिकेशन की एक बुक आती है EVS की, जिसके अंदर आपको प्रीवियस ईयर के साथ साथ practice set भी मिल जाते हैं। अगर आप वो खरीदना चाहें तो उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी बुक है, नो स्पॉन्सरशिप, लेकिन वो बुक अच्छी है इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रही हूँ।
रही हूँ।
बाकी आपके स्टेट में जो बुक्स चलती हैं, जो आपके स्कूल के करिकुलम में पढ़ाई जाती है, उनको पढ़ो। यूपी सरकार की जो बुक्स हैं उनके बारे में मैं बात, क्योंकि उन बुक्स से भी आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं।
कर रही हूँ।
अब बात करते हैं पेपर टू वालों की, क्योंकि वो काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं। जो उनके लास्ट दो सब्जेक्ट बचते हैं, यानी कि सोशल साइंस या फिर मैथ्स और साइंस से वो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनके बारे में मैं यही कहूँगी कि आपका आधार भी आप प्रीवियस ईयर को मान के चलें, जो आपके स्टेट में स्कूल में जो बुक्स चलती हैं उनको ज़रूर पढ़ें, ठीक है। बाकी जो शुरुआती आपके तीन सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में मैं पहले डिस्कस कर चुकी हूँ। पेपर टू, पेपर वन दोनों के लिए ही वो हेल्पफुल रहेगा। बस कोशिश यही रखें कि जितना हो सके प्रीवियस ईयर को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, क्योंकि प्रीवियस ईयर ही आपका आधार है जिससे आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं और आपका एक माइंडसेट भी तैयार होगा। ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये थी कहानी आपके यूपी टेट की कि किस तरीके से एग्ज़ाम का सिलेबस है, किस तरीके का उसका पूरा पैटर्न है और किस तरीके से आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। तो एक छोटा सा लेकिन इम्पॉर्टेंट गाइडेंस था मेरी तरफ से आप लोगों के लिए। एकदम टू द पॉइंट चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है, एकदम लॉजिकली और प्रैक्टिकली दोनों तरीके से अगर आप समझेंगे तो आप लोग समझ पाएंगे कि ये चीज़ें हो सकती हैं। बात है आपकी मेहनत के ऊपर और आपकी लगन के ऊपर, जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा था। अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई है और लगा है बात जेन्युइन थी तो प्लीज़ लाइक कर कर ज़रूर बताएं और साथ ही साथ शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में जो भी यूपी टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं।
और अगर
अगर आप लोगों ने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो प्लीज़ डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग और साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों से अगली एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में। Until then, keep learning, be happy always, believe yourself. Thank you so much. All the best.